हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने चानल हसे स्टेडी गाइड में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीबिटी टॉपिक पीपी के बारे में पीपी यानि की परसनल प्रोटेक्टिव एकुपमेंट तो चलिए देखते हैं कि टीबिटी के दोरान आप आपको उनको क्या बातें बताना बहुत ही जरूरी है तो सबसे पहले आपको ये बताना है कि जो भी परसनल प्रोटेक्टिव एकुपमेंट है उसका क्या में रोल होता है और वो किसलिए पहनना बहुत ही जरूरी है यानि कि वो अगर आप नहीं पहनते हो तो उसकी वज़ यह आपको उनको बताना है जैसे कि falling हो या फिर flying जो भी objects हो या फिर bumps हो ये जो हजार से इसका सामना आपको करना पर सकता है तो इस हजार से बचने के लिए आपको head protections की बहुत ही जरूरी है तो head protections वो क्या होता है कि जैसे कि hard hat हो गया या फिर bum caps हो गया या फिर safety helmet हो गया तो ये जो pps है या आपको पहनना है इस हजार से बचने के लिए फिर आपको बात करना है कि eye protections हम किस लिए पहनता है तो उसके regarding जो भी हजार से जैसे कि dust हो गया गया वेपर हो गया projectiles हो गया या फिर radiations हो गया ये जो हजार से इससे बचने के लिए जो है आपको eye protection पहनना आपको आई प्रोटेक्शन पहनना बहुत ही जरूरी है जिसमें है safety glasses हो गए, goggles हो गए, face visors हो गया या फिर face shield हो गया तो यह जो आई प्रोटेक्शन से ही आपको पहनना है इस हजार से बचने के लिए फिर उसके बाद आपको बात करनी है hearing protections के बार में, hearing protections अगर आप नहीं पहनते हो तो उसके लिए आपको कोई से 1000 का सामना करना पड़ेगा वो आपको बताना है तो उसमें ये है कि बहुत सारा अगर noise किसी workplace में अगर हो रहा है और वो जो noise है वो continuous है तो उसके वज़े से क्या हो सकता है कि आपकी जो hearing capacity है उसके उपर impact हो सकता है तो इस 1000 से बचने के लिए आपको hearing protection पहनना बहुत ही जरूरी है तो hearing protection के लिए हमारे पास क्या पीपी होती है कि जैसे कि air plug हो गया या फिर air muff हो गया तो ये according to वहाँ पर कितना noise होता है उसके उपर ये depend होता है कि आपने air plug पहनना है या फिर air muff पहनना है तो ये पीपी आपको इस्तमाल करनी है जब भी ये 1000 वहाँ पर available है फिर उसके बाद आपको बात करनी है fall protection के बारे में ये fall protection क्यों जरूरी होता है कि जब भी आपको work at height में काम करना हो तो उस वक्त उस work at height से नीचे गिरने से बचने के लिए आपको ये fall protection इस्तमाल करना बहुत ही जरूर है तो उसमें आता है body harness यानि कि full body harness जो है वो आपको पहनना है फिर उसके बाद आपको बात करनी है respiratory system के बारे में तो ये respiratory system जो है वो पहनना क्यों जरूरी है ये आपको बताना है जैसे कि concrete dust जो है वो जो particles है वो 1000 है fiber glass हो गया या फिर chemicals vapors है ये अगर 1000 साइट पर अगर available है तो उसके लिए आपको respiratory system पहनना बहुत ही जरूरी है तो उसके लिए आपको क्या करना है कि जो भी suitable face mask है उसका आपको इस्तमाल करना है या फिर half या फिर full जो face mask है उसका आपको इस्तमाल करना है जब भी ये 1000 वहाँ पर available हो फिर उसके बाद आपको hand protections के बारे में बात करन है उसमें बताना है कि hand protection क्यों जरूरी होता है और उसके regarding क्या हजार्स होते है जैसे कि sharp edges हो गये, knews हो गये, cold या फिर hot surface हो गया, chemicals हो गया या फिर vibrations हो गया तो ये जो हजार से इनसे बचने के लिए आपको hand protection पहनना बहुत ही जरूरी होता है तो उसके लिए आपको suitable gloss पह light या फिर heavy duty blows पहनना बहुत ही जरूरी है फिर उसके बाद आपको बात करनी है visibility jacket की, अब ये visibility jacket क्यों पहनना जरूरी है तो उसके लिए आपको बताना है कि जैसे low light हो गया, यानि कि वहाँ पर light जो है वो कम है या फिर illuminations वहाँ पर कम है या फिर foggy conditions है तो उस conditions में आदमी क जो है वो पैचान होनी चाहिए और आदमी जो है वहाँ पर काम कर रहा है वो दिखाई देना चाहिए इसलिए उसके लिए high visibility clothing पहनना बहुत ही जरूरी है तो ये आपको बताना है फिर उसके बाद आपको discuss करना है footwear के बारे में अब ये footwear पहनना क्यों जरूरी है तो उसक बचने के लिए आपको footwear पनना बहुत ही जरूरी है अब ये footwear में क्या आता है कि आपकी जो appropriate safety shoes होते है वो इसमें आते है तो safety shoes जो है आपको उसके लिए पहनना है जब भी ये 1000 वहाँ पर available हो तो इसमें हमने total 8 PPs के बारे में बात की है तो ये सारी बाते आपको बतानी है जब भी आप DBT conduct करते हो PPA के बारे में यानि की personal protective equipment के बारे में तो बस आज के लिए इतना ही मिलते हैं एक नए topic के साथ में तब तक के लिए take care बाई बाई